Hey guys, welcome to Edulux. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बड़ी अच्छी रिक्रूटमेंट आउट की गई है एनएचपीसी की तरफ से, national hydro electric power corporation limited की तरफ से, यानी कि बिजली विभाग की वे वैकेंसीज है जो कि ITI, diploma, BTech, B degree कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एग्जाम्स नहीं होगा, नहीं इसके लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है, बिकॉज अप्रेंटिसशिप है तो ये सब होता नहीं है। और देखिए गाइस, इसमें इसलिए इंपॉर्टेंट है कि बिजली विभाग से एनएचपीसी से हर साल परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज निकलती है, जहां पर आपको बेनिफिट्स देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी बात, एनएचपीसी जो है अप्रेंटिसशिप करने के बाद डायरेक्टली किसी को नहीं निकालती। यहाँ पर कई सारे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, हालांकि भले ये परमानेंट अपने डिपार्टमेंट में करे या ना करे, इसके रिलेशंस में काफ़ी सारे प्रोजेक्ट चलते हैं एनएचपीसी के अंडर में, काफ़ी सारे प्राइवेट कंपनीज होती है लोग जो लगभग पंद्रह से बीस हज़ार की सैलरी वाली जॉब आपको आराम से देगी। तो डायरेक्टली अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको प्राइवेट जॉब्स तो आसानी से मिल जाएगी गाइस, साइड पर ही मिल जाती है, जो कि वो कभी नहीं भगाएगी। एनएचपीसी के अंडर में यही काम करना पड़ता है। हज़ारों ऐसे कैंडिडेट हैं गाइस जो कि अभी असम में स्थित हैं, कोई अरुणाचल प्रदेश में वर्क कर रहे हैं, दार्जिलिंग में वर्क कर रहे हैं, वो परमानेंट जॉब पे हैं किसी भी प्राइवेट कंपनी में, लेकिन एनएचपीसी से अप्रेंटिसशिप किया है। सो प्लीज़ ज़रूर करें अगर आप बिजली विभाग में जॉब करना चाहते हैं। अदर देन कोई भी गवर्नमेंट जॉब अभी आपका टारगेट नहीं है तो मैं कभी भी आपको नहीं भेजूंगा कि आप जाएं सब डिपार्टमेंट में। ओके गाइस, बाकी बात सीखने को बहुत कुछ मिलेगी आपको। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहीं पर वैकेंसीज निकाली गई है। जितने भी स्टूडेंट हैं, रिक्वेस्ट होगी इसी तरह जॉब्स की अपडेट पाने के लिए एडुलक्स को अभी सब्सक्राइब कर लें जल्दी से और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह लेटेस्ट जॉब्स की अपडेट आपको मिलती रहे। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका ब्रांच कौन सा है, यानी कि आपका ट्रेड कौन सा है, ट्रेड में कितने मार्क्स हैं और आपका ब्रांच कौन सा है, ब्रांच में कितने मार्क्स हैं, अपना लोकेशन शेयर कर दें, क्योंकि इस पे प्राइवेट जॉब्स की मैं अपडेट दूंगा तो मैं ये देखूंगा कि मेरे स्टूडेंट कहां कहां से देख रहे हैं, ताकि मैं उसके नज़दीक एरिया से आपको प्राइवेट जॉब्स की अपडेट आपको दे सकूं। ओके गाइस, ज़रूर ये चीज़ करके आप जाएँ। चलिए वीडियोज़ को लाइक करें और आगे बढ़ें। चलिए बात करते हैं वैकेंसीज़ की। तो गाइस, ये है official notification NHPC, national hydro electric power corporation limited, और ये प्रोजेक्ट चलने वाली है पार्वती जल विद्युत परियोजना जो मंडी है हिमाचल प्रदेश में। सबसे अच्छी बात ये सब की लोकेशन बहुत ही जगह, बहुत ही टूरिस्ट प्लेसेस में दी जाती है। मंडी टूरिस्ट प्लेस के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जैसे कुल्लू मनाली आप जानते हो ना, बिल्कुल इसी तरह से मंडी है हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर यहाँ से रिक्रूटमेंट है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए 1961 के तहत आपकी सिलेक्शन होने वाली है। और पहले बता दूं, ये आपका सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, यानी कि पीएसयू के अंडर में है, जो कि मिनी रत्ना कंपनीज के लिस्टेड में अंदर में आती है। ये अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 है, ज़रूर अप्लाई करें। चलिए सबसे पहले बात करें पोस्ट की। पोस्ट में IT apprentice.
की डिस्कस सबसे पहले करूंगा, जहां पर फिटर की vacancy, electrician, draftsman, civil, surveyor, plumber, carpenter और कोपा। कोपा गर्ल्स के लिए बहुत अच्छी खासी ट्रेड है आप सबके लिए, और मैं गर्ल्स को कभी भी नहीं बोलूँगा कि इस डिपार्टमेंट में जाएं, क्योंकि उतना ज़्यादा बेनिफिट्स और सुविधा भले नहीं दी जाती हो, लेकिन सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आप देख सकते हो यार कि कोपा की ही निकाली गई है। तो अप्रॉक्सीमेटली आप देख सकते हैं लोकल कैंडिडेट जा सकते हैं, दूर से कोई भी मत जाना। गर्ल्स के लिए मेरी ये सुझाव होगी। टेंथ पास ITI के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, अठारह से तीस साल एज लिमिट है। अच्छी बात यह है कि ये तीस साल तक मौका देती है अप्रेंटिसशिप करने का, एक साल की टेन्योर है और अलग अलग पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। इलेक्ट्रिशियन की पंद्रह है, क्योंकि इलेक्ट्रिशियन से रिलेटेड ही है काम ये, और सोलह पोस्ट पर आपके जो है कोपा की ट्रेड है। नेक्स्ट वैकेंसी Diploma की है, जिसमें पर सिविल, इलेक्ट्रिकल और जीएनएम यानी कि जनरल नर्सिंग मिडवाइफ की आ, है होने वाली है पोस्ट। अच्छी वैकेंसी सिविल के लिए छः है, इलेक्ट्रिकल की चार है और मिडवाइफ के लिए चार है। इसमें भी एज अठारह से तीस साल है। आ, आपके पास Diploma की Degree होनी चाहिए रिलेवेंट ब्रांच से, एक साल की इसकी भी टेन्योर होने वाली है। नेक्स्ट वैकेंसी ग्रेजुएट के लिए है। ग्रेजुएट में ओनली फॉर नर्सिंग की है, जहां पर आपकी वैकेंसीज है, डिग्रीज मायने रखती है, अठारह से तीस साल एज लिमिट है, दो पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। इसमें सैलरी की मैं बात करूं, अब यहाँ पर बी बीटेक मेंशन कर दी है, तो याद रखना गाइस, अगर आपने Diploma करके Degree कर रखी है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सॉरी, बी बीटेक एलिजिबल यहाँ पर नहीं है, बट डी टू डी वाले अप्लाई कर सकते हैं। ओके, चलिए स्टाइपेंड की मैं बात करूं तो स्टाइपेंड जो होगा एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन के आधार पे आपको मिलती है, जो कि एक अच्छी खासी स्टाइपेंड यहाँ पर दी जाती है। कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन देख लेना आप, अगर आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और एम एच आर डी पोर्टल के जरिए अप्लाई करना होगा Diploma Degree होल्डर को, ITI स्टूडेंट को अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाकर अप्लाई करना होगा। अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाओ, वहाँ पे मिल जाएगी कौन से कौन सी पोस्टें हैं, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं उस पर और अपना ट्रेड इस्टेब्लिशमेंट सर्च करके। दस फरवरी दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट रखी गई है, क्योंकि अप्लाई करने के बाद आपको जितने भी सारी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको पैन कार्ड वगैरह, आधार कार्ड, सब कुछ आपको जो है रजिस्टर्ड पोस्ट ऑफिस जो स्पीड पोस्ट के जरिए आपको सेंड करनी है इस दिए गए एड्रेस पे, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। सिलेक्शन प्रोसेस होगा shortlisted marks basis, merit base पे सिलेक्शन होने वाला है। ज़रूर अप्लाई करें अगर आप एलिजिबल हैं तो। दस फरवरी में डेट बता चुका हूँ, ये डिटेल्स है और कोई भी एग्जाम्स नहीं होगा, टोटली मार्क्स बेसिस पे सिलेक्शन होने वाला है एंड इसके लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी भी नहीं लगने वाला। अब आप देख लें, अगर आप एलिजिबल है तो ज़रूर अप्लाई करें। कुछ इसके रिगार्डिंग डाउट है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रहे हैं, इस तरह से अपडेट आपको वहाँ पर हमेशा मिलती रहेगी गाइस। तो होपफुली वीडियो अच्छी लगी हो, प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।